ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फन यराशी फले चार अपरेल दोजार तेईस मंगल बार का दिन है चेत्र महा के शुकलपक्ष की त्रयोदशीत ही थी है पुर्वा फालगुनी नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा औरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दोपहर तीन बजे से शुरू होकर के साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्य नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरने आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अंसर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई शेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी मीन राशी में वहीं चंद्रमा सिंग राशी में, मंगल गरह मिथुन राशी में, बुद्ध गरह मेंस राशी में, देव गुरूब रहस्पती जोकी मीन राशी में, शुक्र गरह मेंस राशी में, शनी डेव कुम्ब राशी में, राहु गरह मेंस राशी में तथा केतु गरह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के नुसार व्रशब कर ककन्या व्रश्चिक एवब मकर ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशा ले देने वाली है दिन इनके ले लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के साथ कारिक्षितर में उन्नती और प्रगती के भी उत तक जरू देखेगा और देखने के पश्चात अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं में स्रासी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लापदायक योजनाएं बनेगी घर के भदलाव संबंदी व विदियों में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारत् इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शान्ती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तो था आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महतुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारता लाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रोप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्वानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितीत होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्मिश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को समभाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की परिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वज़ह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदट के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागशाली अंक तीन होगा भागशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समाच से भी संस्था में आपका विशेष योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ति होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से सम्पन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अच्छानक पराप्त हो सकता है कोई अच्छानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्यापत होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भगर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वज़े से स्वभाव में चर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराब कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्टे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भागवान विष्णू जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा अग्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे पहरिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गति विदियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगात कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गतिविधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुँचा सकता है बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्णु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपून मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्बराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतित करेंगे इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिय भी संपन करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभग समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबध्य कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंध और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में चट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद